Hello friends, welcome back to my channel mathematics success. यहाँ पर हम लोग आज फिर से एक मॉडल पेपर टाइप ही समझ लीजिए, हंड्रेड क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। और इससे पहले वाला मॉडल पेपर अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में आप चले जाइए, हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट बनी हुई है तो उसमें आपको वो मिल जाएगा, तो उसे देख लीजिए। उसके अलावा भी हमने जो भी वीडियो और से में क्वेश्चंस डिस्कस किए हुए हैं वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो सारे वीडियोस को आप ज़रूर देखें और अपने सभी फ्रेंड्स को भी शेयर करें ताकि वो लोग भी सारे क्वेश्चंस को प्रिपेयर करें। ठीक है, एक तारीख को पेपर है और टाइमिंग चेंज हो गई है, आपको अगर नहीं पता है तो आप देख लीजिए कि अपने क्लास के अकॉर्डिंग। तो एक सुबह की शिफ्ट है, दो बजे से कोई पेपर नहीं है, एक सुबह आठ बजे से है और एक ग्यारह से। ठीक है, तो आप अपने वही शिफ्ट देख लीजिएगा कि आपकी कौन सी शिफ्ट पड़ेगी। ठीक है, तो यहाँ पे हम पहला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व में केले का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश कौन है? तो विश्व में सबसे ज़्यादा केले का उत्पादन कौन करता है? Brazil, Australia, Bharat, Indonesia. तो बताइए कौन सा आंसर सही हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो हमारा भारत है। ठीक है, option C is right answer. सबसे ज़्यादा जो केले का उत्पादन होता है विश्व में वो हमारे भारत में होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा भारत में सबसे ऊंची पहाड़ी स्टेशन है? ठीक है, सबसे ऊंची पहाड़ी स्टेशन कहाँ पे है? शिलांग में, लेह, शिमला या फिर मुन्नार। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? तो आपको पता है लेह और लद्दाख सुना होगा, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, और उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस मिलते रहें। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से क्षेत्रफल की दृष्टि से एशिया का सबसे बड़ा एवं सबसे छोटा देश कौन सा है? ठीक है, तो एशिया का सबसे बड़ा और सबसे छोटा देश कौन सा है? चीन, भूटान है, भारत और मालद्वीप है, चीन एवं मालद्वीप है, या फिर रूस एवं भूटान है। तो आपको पता है रूस भी बड़ा है और भारत तो बड़ा ही है, चीन भी। क्षेत्रफल की दृष्टि से यहाँ पे पूछा, मतलब अब जनसंख्या की दृष्टि से पूछते हैं तो अलग होता, और अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछ रहे हैं तो अलग होगा। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भी चाइना हमसे बड़ा है और जनसंख्या में भी। तो आप बताइए कि कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा चीन और मालद्वीप ये राइट है। ठीक है, एशिया का सबसे बड़ा चीन है और सबसे जो छोटा है, देखिए दो पूछे गए थे, एक सबसे बड़ा और दूसरा सबसे छोटा। ठीक है, तो सबसे बड़ा हमारा चीन और सबसे छोटा हमारा जो है मालद्वीप। ठीक है, तो ऑप्शन सी राइट है। अगला है, निम्न में से किस नदी को बंगाल का शोक के रूप में जाना जाता है? तो बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? सोन नदी, दामोदर, गंडक या कोसी नदी। तो आपको पता होना चाहिए, एक बिहार, बिहार की जो नदी है उसे बिहार का शोक बोलते हैं, और यहाँ जो बंगाल का शोक है वो हमारी कोसी नदी को बोला जाता है। ठीक है, चीन में कौन सी नदी है जो मतलब ज़्यादा यही ऐसे ही मतलब जब ज़्यादा बारिश हो जाती है तो वो वो भी बहुत ज़्यादा तूफान मचाती है। तो बताइएगा अगर आपको पता हो। निम्न में से किस नदी किस देश में दुनिया का सबसे बड़ा जंगल स्थित है? तो दुनिया का सबसे बड़ा जंगल कौन सा है? ठीक है, दक्षिण अफ्रीका, अमेरिका में है या रूस में है या ऑस्ट्रेलिया में है? तो सबसे बड़ा जो है वो रूस में है। ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा जंगल रूस में है। और आप कमेंट करके बताएंगे उस जंगल का नाम क्या है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह कौन सा स्थान है जहाँ पर कभी बारिश नहीं होती? देखिए मतलब एक मिनट का काम है सर्च करना, अगर आपको नहीं आता है और अगर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताते हैं तो वो साथ ही साथ आप वो चीज़ कभी नहीं भूलेंगे। जो चीज़ मतलब आप कमेंट करके बताएंगे या मतलब आपने एक बार सर्च कर लिया तो वो आपको याद रहती है। तो इसलिए ये सारे क्वेश्चन जो बीच बीच में पूछ लेते हैं तो उन्हें आप कोशिश करिए मतलब करिए कि वो तुरंत ही देख लीजिए, ये नहीं कि बाद में देख लेंगे। ठीक है, तो आ, कौन सा स्थान है जहाँ पर कभी बारिश नहीं होती? तो सहारा मरुस्थल, सहारा रेगिस्तान, थार रेगिस्तान, आटाकामा रेगिस्तान या कालाहारी। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा आटाकामा सही ऑप्शन है। ठीक है, ऑप्शन सी इज राइट. अगला है, फूलों की घाटी कहाँ है? ये हमने क्वेश्चन पहले भी डिस्कस किया था, तो बताइए फूलों की घाटी कहाँ है? इन्हीं तीन ऑप्शंस में से है, इतनी छूट है आपको, तो तुक <laughs> तुक्का लगाइए या आता हो तो बताइए। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट है, उत्तराखंड। ठीक है, अगला है, भारत में सबसे बड़ा जंगल किस राज्य में? भाई भारत में, इंडिया में जो सबसे बड़ा जंगल है वो कहाँ है और सबसे ज़्यादा जो वन क्षेत्र है वो कहाँ है? इससे पहले वाले वीडियोस में हमने ये क्वेश्चन लिया था। अब ये है भारत का सबसे बड़ा जंगल किस राज्य में है? तो अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल या सिक्किम। तो आपको पता होना चाहिए ये जो है हमारा ऑप्शन बी राइट है, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश जो है वो हमारा जंगल भी वहाँ पे सबसे ज़्यादा है। ठीक है, और सबसे बड़ा जंगल भी वहीं है। इनमें से सबसे बड़ा ग्रह कौन है? तो आप सभी को पता है कि बृहस्पति जो है वो सबसे बड़ा ग्रह है। अगला है, सौंदर्य का देवता किस ग्रह को कहा जाता है? ठीक है, सुंदरता की देवी, पृथ्वी की बहन, ये सब किसको कहते हैं? शुक्र को कहते हैं। ठीक है, पता है ना कि पृथ्वी के जैसा ही सिमिलर लगता है, इसलिए इसको पृथ्वी की बहन भी बोलते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठ-, संगठन का मुख्यालय है? तो लंदन, जेनेवा, पेरिस या रोम। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आप लोग बताएंगे। ठीक है, ये अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय पूछा गया है, तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा ए राइट हो जाएगा, लंदन में। ठीक है, आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से नो, नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? मेघालय, सिक्किम, असम या बिहार। तो कहाँ पे है हमारा ये नोकरेक? हमारा मेघालय में पड़ता है। ठीक है, तो आप ऐसे याद रखिए, मेघा ने कहा नो केक, मुझे केक नहीं खाना, तो मेघा से मेघालय, के, केक से नो, नो क्रेक। ठीक, आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में ज्वालामुखी नहीं है? देखिए ये छोटी छोटी ट्रिक्स जो याद करते हैं ना, ये भूलती नहीं है, तो इन्हें ध्यान रखने की कोशिश करा करिए। और वीडियो अगर एक से ज़्यादा बार देखते हैं तो फिर दोबारा जब देखेंगे तो उसमें कोशिश करा करिए कि सारे आंसर आप दे पाएँ। एक बार आप देखिए और मतलब जल्दी रिपीट करेंगे तो आपको मतलब वो चीज़ें ज़्यादा याद रहती हैं कि ये नहीं कि आज पढ़ा फिर चार दिन बाद पढ़ रहे हैं तो वो नहीं याद रहता कि जैसे आज पढ़ा तो अभी शाम को पढ़ें। अगर आप नोट्स बना रहे हैं, लिख रहे हैं तो आप उन्हें रिवाइज़ कर सकते हैं, नहीं लिख रहे हैं तो वीडियो को दो से तीन बार देख लीजिए, आपका काम हो जाएगा। आगे है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में ज्वालामुखी नहीं है? तो किस महाद्वीप में ज्वालामुखी नहीं है? उत्तरी अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पे ऑप्शन दिख गया आपको आंसर, ऑस्ट्रेलिया में ज्वालामुखी नहीं है। आगे देखते हैं, सर्वोत्तम कोटि का संगमरमर कौन सा होता है? जैसलमेर, मकराना, गिरिडीह या मुंगेर। तो कौन सा होता है सर्वोत्तम कोटि का संगमरमर? हमारा जो होता है वो हमारा मकराना होता है, ठीक है, ऑप्शन बी राइट है। अगला क्वेश्चन है, सौर मंडल में किस ग्रह में जीवन की संभावना विद्यमान है? तो चंद्रमा, फिबोस, फिबोस रिबोस तो ये जो है दो अन्य उपग्रह हैं, ठीक है, प्लेनेट नहीं है ये। टाइटन या यूरोपा, यूरोपा जो जुपिटर से रिलेटेड है, आप लोग यूरोपा के बारे में देखिएगा नेट पे डाल करके और फिर बताइएगा कि क्या सीखा, कुछ नया सीखने को मिलेगा, ठीक है। यूरोपा ही सही है इसमें। अगला है, किस स्थान पर भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा बन जाती हैं, ठीक है। तो कहाँ पर भागीरथी और अलकनंदा मिलेंगी? कर्णप्रयाग, देवप्रयाग या रुद्रप्रयाग या गंगोत्री। तो इसी में से ऑप्शन सही है, तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही है। तो इसमें जो हमारा देवप्रयाग है, ठीक है, ये ऑप्शन सही है। भागीरथी और अलकनंदा जो हैं वो कहाँ मिलती हैं? देवप्रयाग में, ठीक है। तो आप इसको रिलेट करना चाहें तो देखिए कृष्ण जी कहाँ चलते हैं? रथ पे चलते हैं, तो रथ यहाँ से समझ लीजिए, और नंद नंद जी के घर रहते हैं, तो कौन है वो? देवता जी हैं, ठीक है, वो देवता ही तो हैं कृष्ण भगवान एक, तो देवप्रयाग में है, ठीक है। इस टाइप से रिलेट कर लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा। आगे है, देवप्रयाग के अलावा रुद्रप्रयाग और कर्णप्रयाग में कौन कौन सी नदी मिलती हैं, ये आप खुद से सर्च करेंगे, ठीक है। अगला है क्वेश्चन, खे, खेती की झूम विधि का व्यवहार हुआ करता है। तो हिमाचल प्रदेश में झूम खेती होती है, या मध्य उच्च भूमि में होती है, या तटीय तमिलनाडु, नागालैंड, ठीक है। तो ये झूम टाइप की खेती कहाँ होती है आप बताएंगे। आ, क्या होता है कि मतलब कुछ समय के लिए छोड़ देते हैं ज़मीन को ताकि वो फिर से अच्छा अच्छी हो जाए फसल, मतलब टाइम के बाद फिर से बोते हैं, कुछ इस टाइप से ये झूम खेती होती है। तो ये नागालैंड में है, मतलब प्रसिद्ध है, वहाँ पे ज़्यादातर करते हैं लोग।
अगला है कुफरी चमत्कार किस फसल की प्रजाति है? तो कुफरी चमत्कार किसकी प्रजाति है? मूली की, आलू की, कपास की या आम की? तो यहाँ पे जो हमारी कुफरी चमत्कार है ये हमारी आलू की है। जो लोग गांव से रिलेटेड हों शायद वो अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है। और अगर अभी तक भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और ज़रूर ज़रूर से सभी के साथ शेयर करेंगे और कमेंट करके भी बताएंगे कि आपने कितना सही किया, ठीक है। मतलब आप कितना कर रहे हैं और क्या आपकी तैयारी है अच्छी सी, नहीं भी है तो कोई बात नहीं है, क्योंकि ये क्वालिफाइंग है। केवल थर्टी थ्री नंबर मतलब लाने होते थे पहले सौ में से, लेकिन अब तो आपके सेवेंटी फाइव हैं, तो सेवेंटी फाइव का थर्टी थ्री परसेंट जितना होता है उतने अगर आप ले आते हैं तो आप पास हैं, ठीक है। तो इसमें से पूछा गया है एक नदी एस्चुरी नहीं बनाती है। एस्चुरी कौन सी नदी नहीं बनाती है? नर्मदा, ताप्ती, मांडवी या महानदी। तो ऑप्शन यहाँ पे डी राइट है, महानदी जो है नहीं बनाती है। अगला है कौन सी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो जो हमारी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली नदी है ये कौन सी है? तो दो उत्तर से दक्षिण की ओर हमारी नदी प्रवाहित होती है, ये हमारी बेतवा नदी है, ठीक है। अगला है कौन सी ग्रीन हाउस गैसें हैं? ये कुछ क्वेश्चंस हैं जिनमें ऑप्शंस नहीं हैं तो आप आंसर्स ही देख लीजिए, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, नाइट्रस, ये जो है ये हमारी नाइट्रस ऑक्साइड, जलवाष्प, क्लोरोफ्लोरो, ये ग्रीन हाउस गैसेस हैं, इनको रट लीजिए, ग्रीन हाउस से ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अगला है क्योटो प्रोटोकॉल क्या है? तो क्योटो प्रोटोकॉल से रिलेटेड भी क्वेश्चन हम पिछले वीडियोस में देख चुके हैं, तो आप इसे समझ सकते हैं। या ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के उपाय करने के लिए विभिन्न देशों के बीच करार है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक कहाँ है? तो ओजोन छिद्र जो है वो अंटार्कटिका के ऊपर जो है सबसे ज़्यादा है, ठीक है। अगला है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? अभी आपने देखा था यहाँ पे क्योटो प्रोटोकॉल, देखिए दो प्रोटोकॉल हैं, वो क्योटो है, वो मॉन्ट्रियल है। तो आपको क्योटो में याद रखना है ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के उपाय के करने के लिए विभिन्न देशों के बीच करार है, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग को कम करने से रिलेटेड है। जो मॉन्ट्रियल है ये ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है, ठीक है। तो आप इस टाइप से भी याद रखते हैं, रख सकते हैं, जैसे क्यों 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 कर रहे हो प्रदूषण, मतलब क्योटो क्यों कर रहे हो प्रदूषण, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग क्यों फैलाए हो इतनी ज़्यादा, तो ग्लोबल वार्मिंग को कम करने से रिलेटेड हो गई, ठीक। और जो हमारा ये है मॉन्ट्रियल, तो ये ओजोन परत को संरक्षण को लेकर के है, ठीक है। तो कह रहे हैं कि मान लो ओजोन लेयर कुछ कहीं बनानी है, ठीक है, ये भी तो उसी से भाई जब हमारा प्रदूषण कम होगा, ग्लोबल वार्मिंग कम होगी, तो ओजोन लेयर में भी छेद नहीं होगा, ठीक है। आपको पता है सन से जो होती हैं हार्मफुल रेज निकलती हैं जो हमारी बॉडी को इफ़ेक्ट करती हैं, तो इस वजह से हम लोग उसमें चाहते हैं कि मतलब प्रदूषण कम हो ताकि ओजोन परत में छिद्र ना हो, ठीक है। तो ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है तो आप याद रखिए मनी से, मनी से मॉन्ट्रियल, मनी होगा तो हम लोग ओजोन परत का संरक्षण करेंगे भाई, खूब प्रचार प्रसार करेंगे कि भाई प्रदूषण ना करो ताकि हमारी जो ओजोन लेयर है वो संरक्षित रहे, ठीक है। तो इस टाइप से आप याद कर सकते हैं। अगला है कौन सा वर्णक वनस्पति को पैराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाता है?
तो यहाँ पे हमारा आंसर है कैरोटिनाइट जो वर्णक है ये हमारा पैरा बैगनी या यूवी रेस के प्रभाव से, दुष्प्रभाव से बचाता है, ठीक है। अगला है यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ है, मतलब यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम। ये भी आपको इसके बारे में एक सेपरेट वीडियो में यूएनईपी, यूएनडीपी इस सब के बारे में बिल्कुल अच्छे से बताया था, वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर से जाके देख लीजिए। इसकी स्थापना कब हुई, इसका मुख्यालय कहाँ है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप जा करके देख सकते हैं, ठीक है। इसका जो मुख्यालय है वो नैरोबी केन्या में है। अगला है इको इको मार्क किस भारतीय उत्पादों को दिया जाता है? तो इको मार्क जो है वो उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो, मतलब जो हमारे जो है environment को नुकसान ना पहुंचाते हों, ठीक है, उन्हें इको मार्क दिया जाता है। अगला है केन्या की नोबेल पुरस्कार विजेता वंगारी मथाई किस क्षेत्र में अपने योगदान के लिए जानी जाती हैं? तो धारणीय विकास या सस्टेनेबल डेवलपमेंट में इनका योगदान है, ठीक है। इन्होंने केन्या के ग्रीन बेल्ट मूवमेंट का नेतृत्व किया। तो इस टाइप से आ जाए केन्या के ग्रीन बेल्ट मूवमेंट का नेतृत्व किसने किया, तो हमारी इन्होंने किसने किया, विजेता जो नोबेल पुरस्कार विजेता वंगारी मथाई ने किया। इनको अगर ये पूछे कि किसको जो है ग्रीन बेल्ट मूवमेंट के लिए नोबेल पुरस्कार मिला, तो वंगारी मथाई को मिला, ठीक है। वो कहाँ की निवासी हैं, तो वो केन्या की निवासी हैं। अगला है ग्लोबल वार्मिंग के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी गैस कौन सी है? तो जो हमारी ग्लोबल वार्मिंग है तो इसके लिए जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव गैस होती है वो सी ओ टू है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। अगला है जुगाली करने वाले पशु किस ग्रीन हाउस गैस को उत्पन्न करते हैं, तो ये मीथेन गैस होती है। अगला है मानस वन्य जीव अभ्यारण्य, वो इम्पोर्टेंट भी नहीं है, आप उसको ध्यान मत रखिए तब भी चलेगा। मानस जीव अभ्यारण्य कहाँ है, तो मानस कहाँ है और काजीरंगा कहाँ है? काजीरंगा मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया था, तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि काजीरंगा कहाँ है। देखिए बहुत सारे लोग कमेंट नहीं करते, लेकिन सभी को कमेंट करना है। आप लोग करेंगे कमेंट तो बाकी लोग जब बाद में वीडियोस देखेंगे तो वो भी देखेंगे कि हाँ ये आंसर सही है, मतलब वो वैसे गूगल पे सर्च करेंगे जाके अगर उनको आता नहीं, और अगर देख लिया कि हाँ ज़्यादातर बच्चों ने ऑप्शन बताया तो यही सही है, वो यही मान लेते हैं। तो इसलिए बिल्कुल सही सटीक आंसर दीजिएगा जो आपको पता हो कि हाँ ये होता है, ठीक है। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में है? तो राजस्थान, उत्तराखंड, असम या गुजरात। तो ये जो हमारा मानस पड़ता है ये भी हमारा असम में पड़ता है, ठीक है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, वन मिनट, तो ठीक है, यहाँ पे हमारा असम है, आप लोग इसको बिल्कुल याद रख लेंगे, असम सही है। अगला क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सा पदार्थ जैव निम्नीकरण है? मृत जानवर, सड़ा हुआ खाना, पॉलीथीन बैग, मिट्टी का गमला। तो ये कौन सा पदार्थ अजैव निम्नीकरण है? आपको बताया था कि जैव के जैविक क्या होते हैं और अजैविक क्या होते हैं। तो ये जो पॉलीथीन बैग है ये जो है अजैव निम्नीकरण है, ठीक है, निम्नीकरण पदार्थ है। अगला क्वेश्चन है, सीता सीता माता अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो सीता माता जो अभ्यारण्य है ये हमारा कर्नाटक में है, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट है।
नहीं नहीं नहीं, ये जो सीता माता है ये हमारा राजस्थान में है, ठीक है, थोड़ा कन्फ्यूजन थी, ठीक है, तो ये हमारा राजस्थान में है, इसको बिल्कुल अच्छे से याद रख लीजिएगा। आगे है, भारत में स्थापित पहला निजी अभयारण्य साई किस राज्य में है? तो ये जो पहला निजी स्थापित अभयारण्य है साई, ये है हमारा कर्नाटक में, ठीक है, ऑप्शन ए राइट है। अगला है, उत्तराखंड में स्थित नधौर वन्यजीव अभयारण्य किस वर्ष स्थापित हुआ? तो ये हमारा स्थापित हुआ 2012 में, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा बिल्कुल राइट है। आगे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सर्वभक्षी जीव है? तो सर्वभक्षी जीव कौन सा है? चीता, शेर, चील, गाय। तो कौन सा सर्वभक्षी जीव है? तो हमारा जो चील है वो सर्वभक्षी जीव होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा परितंत्र का जैविक घटक है? आपको कल ही बताया था जैविक वो होते हैं जिनमें जीवन हो, अजैविक जिनमें जीवन ना हो, बस इस टाइप से आप याद रखिए। तो जैविक ये पौधे के अलावा कोई इसी को हम लोग जीवित मानते हैं? नहीं मानते ना, लेकिन पौधे में जीवन है ये मानते हैं। और ये हमारे किस कौन से महान वैज्ञानिक थे जिन्होंने बताया था, ये बताइएगा आप लोग, ठीक है। अगला है, जीवाश्म ईंधन के दहन में कौन सी गैस उत्पन्न नहीं होती? तो जीवाश्म ईंधन जब दहन होता है तो ये ऑक्सीजन नहीं निकलती भाई, ऑक्सीजन निकले तो सब लोग तुरंत जीवाश्म ईंधन जला के ऑक्सीजन निकालें फिर, ठीक है। अगला है थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, पौधे को वर्गीकृत किया जाता है अपघटकों में, उत्पादों में, परपोषी में। परपोषी नहीं होते हैं ये तो स्वपोषी होते हैं, अपना भोजन खुद बनाते हैं, ठीक है, तो ये उत्पादक होते हैं। हमारा ऑप्शन यहाँ पे जो बी है वो हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है। आगे देखते हैं कौन सा प्राणी मांसाहारी है? गाय, बकरी, हिरण, मेढक। तो सिंपल सा है, बताइए कौन सा मांसाहारी है? ये हमारा जो मेढक होता है ये हमारा मांसाहारी है। कौन सा जीव शाकाहारी है? टिड्डा, जूं, खटमल, सांप। तो आपको पता है जो हमारा टिड्डा है ये हमारा शाकाहारी है। कौन सा मानव निर्मित परितंत्र नहीं है? तो आ, कौन सा मानव निर्मित नहीं है? उद्यान, खेत, एक्वेरियम, वन। तो हमारा जो वन होता है ये हमारा मानव निर्मित नहीं होता, ठीक, मानव निर्मित नहीं है ना वन। और एक्वेरियम हम लोग बना लेते हैं, खेत हम लोग बना लेते हैं, उद्यान भी हम लोग बना देते हैं, कहते हैं हाँ यहाँ लगा दो वन। वन तो पहले से हैं, बहुत सारे वन पहले से हैं जिन्हें हमने नहीं बनाया। जैविक और अजैविक पदार्थों की क्रियात्मक इकाई है। तो जैविक अजैविक पदार्थों की जो क्रियात्मक इकाई होती है वो जीवमंडल है, परितंत्र है, बायोम है या जैविक समुदाय है। तो बताइए कौन सा आंसर सही है यहाँ पे? परितंत्र जो है वो सही है, ऑप्शन बी राइट है। कौन परितंत्र का अजैव घटक नहीं है? तो वायु, ताप, पौधे और वर्षा, इसमें से भी डिफरेंट कौन सा दिख रहा है आपको? पौधे दिख रहे हैं, पौधे आंसर राइट है, ठीक है, बिल्कुल।
सटीक आंसर हैं। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसको शेयर करेंगे ताकि बाकी लोग भी देखें, और अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, आपको आगे भी बहुत अच्छा मटेरियल मिलता रहेगा, ठीक है। आगे देखते हैं, जैव विविधता के विशिष्ट स्थल कौन से हैं? तो वन, होटल, कोयले की खानें, पेट्रोलियम कुएं। जो जैव विविधता के विविध जो स्थल हैं वो हमारे वन में हैं, ठीक है, वहाँ पे जैव विविधता देखने को मिलती है। पैराबैंगनी किरणें किस प्रकार के कैंसर का कारण है? गुर्दे, त्वचा, फेफड़े, मस्तिष्क। तो ये हमारे त्वचा के कैंसर के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, ठीक है। अगला है, चिकित्सीय कचरा किस रंग के कूड़ादान में फेंका जाता है? तो जो हम लोग डॉक्टर डॉक्टर लोग होते हैं वो किस रंग के कूड़ेदान में कूड़ा डालते हैं? नीला, पीला, लाल, हरा। तो आपको पता है डॉक्टर में रेड साइन होता है तो लाल रंग का कूड़ेदान में डालते हैं। अगला है, हरे पौधे कितने प्रतिशत ऊर्जा ग्रहण करते हैं? देखिए जैसे उत्पादों से उत्पादकों से फिर सेकंड में गया, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक उपभोक्ता में जाता है, तो हर एक में टेन परसेंट ऊर्जा जो होती है वो कम होती जाती है, ठीक है। तो जो हरे पौधे कितने प्रतिशत ऊर्जा ग्रहण करते हैं, जो भी होते हैं टेन परसेंट के हिसाब से जब चाहेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे वन परसेंट आंसर दिया हुआ है ये हरे पौधों के लिए। लेकिन ये जब इधर से इधर से जाते जाएंगे तो वो एक नियम है लिंडमान का, उसे देखिएगा, उसके अकॉर्डिंग ये चलता है, ठीक है। अगला है, यहाँ पे जो है ये टेन परसेंट आप लोग इसे एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। वैसे मतलब एक स्तर से जो दूसरे स्तर में ऊर्जा जाती है वो टेन परसेंट ही जाती है, ठीक है। यहाँ पे है पौधे ग्रहण करते हैं, इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ठीक है। ओजोन संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है, ये हमने आपको कल ट्रिक याद कराई थी। एक आपको पूछा था साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है, तो मैंने बताया था पाँच सितंबर को टीचर्स डे होता है, तो पाँच को टीचर आए और आठ को मुझे तीन दिन बाद ही मैं साक्षर बन गया, मतलब आठ सितंबर को हमारा साक्षरता दिवस होता है। तो वहीं ओजोन लेयर जो डे होता है ये हमारा सोलह सितंबर को होता है। पंद्रह को इंजीनियर डे, चौदह को हिंदी दिवस और हमारा सोलह सितंबर को हमारा ओजोन लेयर डे होता है, ठीक है। ओजोन लेयर नहीं, ओजोन संरक्षण दिवस, ठीक है। अगला है पैराबैंगनी किरणें ओजोन को विघटित कर देती हैं। तो पैराबैंगनी जो किरणें होती हैं वो जलवाष्प, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या वर्षा की बूंदों में से किसको विघटित करती हैं? तो आपका ऑप्शन यहाँ पे बी सही है, ऑक्सीजन को विघटित करती हैं। और अगर आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ आपको पीडीएफ मिल जाएंगी, ठीक है। और जो भी बच्चे अगर csjm वाले कोई बच्चे बायोस के देख रहे हैं और वो b.sc 3rd year के हैं, तो कुछ बच्चे जो अलग यूनिवर्सिटी से हैं उनका कहना है कि मतलब बायो का पेपर दे दीजिए। तो अगर किसी के पास अगर बायो से कोई फ्रेंड्स हो उनके, तो बायो का अगर b.sc 3rd year का कोई स्टूडेंट ही environment का देख रहा हो तो मुझे जो है वो भेज देगा ईमेल पे। मेरी ईमेल है dear education eighteen at the rate Gmail dot com. आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको कमेंट बॉक्स में ही ईमेल दे दूँगी लिख के, अगर आपको प्रॉब्लम होगी तो।
तो आप उसे मुझे भेज दीजिएगा, तो ताकि एक वीडियो बना करके b.sc 3rd year वालों को दे पाएँ, ठीक है। और अगर पॉसिबल हो तो जल्दी से जल्दी भेजिएगा, मतलब एक दो दिन के अंदर, क्योंकि फिर अगर उनका पेपर हो गया तो फिर उससे उनको क्या प्रॉफिट, ठीक है, इसलिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पोषी स्तर के प्रथम पद सदा होते हैं। तो जो पोषी स्तर के पहले पद होते हैं वो कौन से होते हैं? वो पादप हैं, ठीक है। पादप से ही स्टार्ट होता है, फिर प्राथमिक उपभोक्ता, फिर द्वितीयक, फिर तृतीयक, फिर अपघटक में, ठीक है। आगे है, कौन सी पोषी स्तर के बाद ऊर्जा समाप्त हो जाती है? ठीक है, कौन से पोषी स्तर के बाद ऊर्जा समाप्त हो जाती है? तो तीसरे पोषी स्तर के बाद या चौथे। तो देखिए पहले तो अभी हमने बताया कि पहले उत्पादक होते हैं, ठीक है, पौधे हो गए, फिर प्राथमिक, ठीक है, फिर द्वितीयक, फिर तृतीयक, ठीक है। इसके बाद अब घटक आते हैं जो बिल्कुल सब, तो यहाँ से कितने स्टेप हो गए हमारे, चार स्टेप यहाँ पे हुए, तो इसीलिए चार सही है, ठीक है। तो टेन टेन परसेंट ऊर्जा जाती जाती है हर बार में, जैसे टेन थाउजेंड ली तो अगले में केवल उसका टेन परसेंट ही पहुंचेगी, ठीक। अगला देखते हैं, उत्पादकों के स्तर जीवों की संस्था कैसी होती है, ठीक है। उत्पादक के स्तर जीवों की संस्था कैसी होती है? सबसे सबसे कम, सबसे अधिक, ना कम ना शून्य, तो यहाँ पे सबसे अधिक। उत्पादक उत्पादक मतलब उत्पादक हमारे घास वगैरह होते हैं, आपको पता है, तो ये हमारे सबसे ज़्यादा होते हैं, ठीक है। संख्या यहाँ पे होगा, संस्था नहीं होगा। आज बहुत ही बारिश का मौसम है, बिल्कुल पता नहीं सब जगह तो नहीं हो रही होगी। अगला है, सबसे अधिक हानिकारक रसायन किसमें संचित होती हैं, ठीक है। तो सबसे अधिक जो हानिकारक रसायन है कीटों में है, शेर में है, मानव में है, पौधे में है। तो हमको पता है कीट में है या मानव में है या शेर में है, तो हानिकारक रसायन हमारी बॉडी में बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस होती रहती हैं, इसीलिए शायद मानव सही है यहाँ पे। इसे चेक कर लीजिएगा, ठीक है। वैसे मानव ही होगा क्योंकि कीट तो छोटा सा होता है उसके अंदर, लेकिन अब ऐसे नहीं कर सकते। अब सांप है वो भी एक कीट है, उसके अंदर तो इतना जहर होता है, काट लिया तो निकल लिए, <laughs> क्या मजाक है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक प्रक्रमों का प्रभाव प्लास्टिक पर पड़ता है? तो ऊष्मा, दाब, उपरोक्त दोनों, कोई नहीं। तो यहाँ पे जो भी भौतिक प्रक्रमों पर प्लास्टिक पर प्रभाव पड़ता है ये हमारा दोनों का पड़ता है, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम सा परितंत्र है? तो बगीचा है, तालाब है, या वन है, या झील है। तो कृत्रिम कौन है? जिसको हमने बनाया है, तो बगीचा हमने बनाया है, तो इसीलिए ये सही है। अभी आपने देखा था पिछला एक क्वेश्चन था कि निम्न में से जो मतलब हम लोगों ने बनाया था, तो उसमें वन हमने कहा था कि वन तो हम लोगों ने नहीं बनाया, मतलब खेत, उद्यान ये सब हम लोगों ने बनाया था, तो उसमें वन आंसर सही था। और इसमें उल्टा पूछा था, इसमें एक पहचाना था जो कृत्रिम है, उसमें था कौन सा कृत्रिम नहीं है, ठीक है, तो वन सही था।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है? तो इसमें M N Z N C U N कौन सा पोषक नहीं है? मैग्नीशियम, जिंक, कॉपर या नाइट्रोजन। तो यहाँ पे नाइट्रोजन जो है ये हमारा सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है। देखिए, अगर आप b.sc से हैं तो आप हमारे चैनल पे आपको थर्ड ईयर की क्लासेस मिलेंगी, ठीक है, रेगुलर। तो एक तारीख से आप लोग अपना कॉपी पेन लेके तैयार हो जाइएगा, जिस भी सब्जेक्ट से रिलेटेड मैथ्स वगैरह, मैथ्स फिजिक्स, तो आप लोग जो है पढ़ सकते हैं उससे अगर आप चाहें तो, ठीक है, रेगुलर बेसिस पे एक घंटा पढ़ सकते हैं। अगला है, कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं? तो घास, बकरी, मानव, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे सभी जो हैं ये सभी मिलकर के खाद्य श्रृंखला का निर्माण करते हैं। श्रृंखला में कोई एक नहीं आएगा, सभी आएंगे, ठीक है। जैव घटक और अजैविक घटक किससे संबंधित होते हैं? तो आपको पता है, तो हमारे जैव घटक और अजैविक घटक जो होते हैं पारिस्थितिकी तंत्र से या पर्यावरण से या अम्लीय वर्षा या अवांछित तत्व किससे रिलेटेड होते हैं? तो हमारे जो भी कुछ हमारे चारों तरफ है, पर्यावरण दो शब्दों से मिलकर बना है, परि प्लस आवरण, और पर्यावरण का मतलब होता है हमारे चारों तरफ जो कुछ भी है तो ये सब पर्यावरण है। तो जैव और अजैविक घटक जो हैं वो हमारे पर्यावरण से रिलेटेड हैं। और आप लोग बताएंगे पारिस्थितिकी या इको, इकोसिस्टम का सब, इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया और ecology शब्द किसने दिया? हमने बहुत ही अच्छे से आपको बताया था अपने पिछले वीडियोस में, तो आप ज़रूर बताइएगा। क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग किया जाता है साबुन में, रेफ्रिजरेटर में, हीटर में, कूलर में। ये क्वेश्चन हमने पूछा था अपने एक वीडियो में, बताइए कि फ्रिज में कौन सी गैस यूज़ करते हैं, तो फ्रियान या क्लोरोफ्लोरोकार्बन बोल सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों ने कमेंट भी किए थे, ठीक है, उसमें तो उनका आंसर बिल्कुल सही था। अगला क्वेश्चन है, खाए हुए भोजन का कितना प्रतिशत जैव मात्रा में बदलता है? खाए हुए भोजन का कितना प्रतिशत जैव मात्रा में बदलता है? तो पाँच परसेंट, पंद्रह परसेंट, दस परसेंट या बीस परसेंट। तो टेन परसेंट आपका जो है जैव मात्रा में बदलता है खाए हुए भोजन का, ठीक है। अगला है, ओजोन किस से बनी होती है? ओजोन लेयर किस चीज़ से बनी होती है? हाइड्रोजन से, मीथेन से, कार्बन डाइऑक्साइड से, ऑक्सीजन से। तो ओजोन लेयर जो होती है हमारी ऑक्सीजन से बनी होती है। ओजोन लेयर की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, ऑक्सी जो है ओजोन, ओजोन गैस की बात हो रही है, ठीक है। ओ, ओजोन गैस की बात हो रही है, ओजोन लेयर की नहीं, ठीक। आगे देखते हैं, जो ओजोन होती है उसका फॉर्मूले में ओ ही होता है सिर्फ, ठीक, इसलिए ऑक्सीजन सही है। मांस मांसाहारी को किस पोषक स्तर पर रखा जाता है? तो प्राथमिक में तो हमारे पेड़ पौधे, हरे पेड़ पौधे आते हैं, और जो है मांसाहारी और फिर आते हैं हमारे जो उससे ऊपर प्राथमिक उपभोक्ता जो पेड़ पौधों को खाते हैं, मतलब वो शाकाहारी होते हैं, ठीक है। फिर जो अगले होंगे वो हमारे उस जो जो शाकाहारी भोजन को खा रहे हैं उनको खाएंगे, ठीक है। इसी टाइप से क्रम चलता है, तो ये तृतीयक होते हैं, ठीक है। किस पोषी स्तर पर होते हैं? जो मांसाहारी होते हैं वो हमारे तृतीयक पर होते हैं। वो देखिए पहले हमारा ये आ गया, देख लीजिए पेड़ आ गए, पेड़ को खाया, मान लो पेड़ को खाया हिरन ने, हिरन को खाया बाघ ने, बाघ को तो कोई नहीं खाएगा, आप इस टाइप से भी समझ सकते हैं। घास को खाया टिड्डे ने, टिड्डे को खाया मेढक ने, तो ये जो मेढक को ने खाया टिड्डे को, तो ये मेढक हो गया मांसाहारी, तो ये थर्ड थर्ड पे ही पड़ रहा है, ठीक है, वन टू थ्री स्टेप पे, तो इसीलिए तृतीयक उपभोक्ता है। अगला है निम्न जिनमें प्रकाश संश्लेषण की क्षमता है। देखिए इसके बाद वाले जो स्टेप आएंगे वो भी हमारे मांसाहारी होंगे, लेकिन हम लोग जो पहले पड़ेगा उसी को वहाँ से ही स्टार्ट हो जाएगा ना, इसीलिए उसको बता रहे हैं। जिनमें प्रकाश संश्लेषण की क्षमता होती है तो उत्पादक, उत्प्रेरक, उपभोक्ता या अपघटक। तो प्रकाश संश्लेषण हमारे पौधे करते हैं, जो हमारे क्या हैं, उत्पादक हैं या उपभोक्ता हैं? उत्पादक हैं भाई, ठीक है, अभी बताया था आपको पिछले ने, ठीक है। जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है वो हमारे पौधे ही करते हैं। हाँ, अजैव निम्नीकरण पदार्थ है, तो अजैव जो निम्नीकरण पदार्थ है वो डीडीटी है, प्लास्टिक है, पॉलीथीन है या सभी हैं। तो अजैव निम्नीकरण हमारा यहाँ पे सभी है। और अगर अभी भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर दीजिएगा, और क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगती है तो एक लाइक तो कर ही सकते हैं, ठीक है। पर्यावरण और पारिस्थितिकी का जैविक घटक क्या है? तो यहाँ पे वनस्पति होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी का भौतिक घटक क्या है? तो ये हमारा प्रवाहित जल जो होता है ये हमारा पर्यावरण और पारिस्थितिकी का भौतिक घटक है, ठीक है। अगला है जीवों और पर्यावरण के पारस्परिक संबंध का अध्ययन क्या कहलाता है? जीव विज्ञान, जैव भूगोल, भौतिकी, पारिस्थितिकी। तो ये हमारा पारिस्थितिकी कहलाता है, ठीक है। देखिए अभी था जैविक और अजैविक किससे रिलेटेड है, तो वो हमारा रिलेटेड है किससे? वो हमारे पर्यावरण से रिलेटेड है। और जीव और पर्यावरण के बीच जो संबंध का अध्ययन होता है वो हमारा पारिस्थितिकी होता है। अगला है ecology शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो ecology अभी हमने आपसे पूछा भी था इससे पहले, तो टॉन्सले ने किया ecology का सबसे पहले प्रयोग। वन के पारिस्थितिकी तंत्र में कवच को किस समूह में सम्मिलित किया जाता है? तो ये अपघटनकर्ता में सम्मिलित किया जाता है। अगला है जलवायु परिवर्तन से सर्वाधिक प्रभावित होने वाले देशों की सहायतार्थ किस, किसे बनाया जाता है, बनाया गया है? तो ग्रीन क्लाइमेट फंड जो है इसके लिए बनाया जाता है कि जलवायु परिवर्तन से संबंधित जो प्रभावित होने वाले देश हैं उनकी सहायता के लिए, ठीक है। वनों को नष्ट करने का कुप्रभाव क्या पड़ता है? तो जो वन को नष्ट करने का कुप्रभाव है मृदा अपरदन पर पड़ता है, ठीक है। वन नष्ट होते हैं जिससे बारिश होती है, बारिश होती है तो मिट्टी ऐसे कटती नहीं है, ठीक है, ऐसे हमारी मिट्टी जो है वो बहती है, इसलिए मृदा अपरदन पर ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, ठीक है। अगला है, देखिए अगर यहाँ पे खरपतवार जैसे दिया है तो क्या हम लोग खरपतवार जब पेड़ नष्ट हो जाएंगे तो क्या खरपतवार जरूरी है कि नष्ट हो जाए, वहाँ पे फिर से निकल आएगा अगर उसकी नियमित सफाई नहीं की गई, ठीक है। तो ये ऑप्शन नहीं सही है। पहाड़ों पर काफ़ी नमी और जल होता है, फिर भी यहाँ मरुद्भिद क्यों होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ढलानों के कारण पानी बह जाता है और पौधे द्वारा उपयोग में नहीं लाया जाता है, ठीक है। जो नम, क्योंकि आपको पता है जहाँ पे ढलान वाली जगह होती है वहाँ पे पानी नहीं रुकता है, इसलिए पानी बह जाता है और पौधे उसका यूज़ नहीं कर पाते, ठीक है। अगला है प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। जो प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र है वो हमारा झील है, ठीक है। अगला है कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है, तो ये हमारा खेत है, कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र ये है। और प्राकृतिक अगर पारिस्थितिकी तंत्र पूछे तो देखिए डैम हम लोग बनाते, पार्क हम लोग बनाते, खेत हम लोग बनाते। देखिए कृत्रिम नीचे पूछा गया उसमें खेत सही है, तो झील ही है जो पहले से है, ठीक है। अब कहिए गंगा नदी हमने बहाई तो हमने थोड़ी ना बहाई, वो पहले से बह रही है, ठीक है। बुलर झील हमने बहाई <laughs> नहीं बहाई ना, तो वो पहले से आई है। तो हम लोग बताइए ताज़े पानी की अच्छा सबसे बड़ी झील कौन सी है, ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। आप कहेंगे हर बात में क्वेश्चन बोल कह रहे हैं, हाँ ये बताइएगा वो बताइएगा, आप ही के लिए हैं सारे क्वेश्चंस, क्योंकि आप अगर अच्छा से पढ़ेंगे मतलब अच्छे से तो आप वहाँ पे कर पाएंगे, ठीक है। अगला है लवणीय जल पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है, तो यहाँ पे प्रवाल भित्ते ऑप्शन बी राइट है। अगला है स्वच्छ जल पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है, तो स्वच्छ जल पारिस्थितिकी तंत्र का जो उदाहरण है ये हमारा तालाब है, ठीक है। अगला है पारिस्थितिकी तंत्र के जैव और अजैव घटकों को कौन जोड़ता है, तो जैविक और अजैविक घटकों को जो जोड़ने का काम है वो हमारे अकार्बनिक पदार्थ करते हैं। अगला है मृदा अपरदन को किससे बचाया जा सकता है, तो वृक्षारोपण के द्वारा मृदा अपरदन से, से बच सकते हैं, ठीक है। मृदा अपरदन नहीं होगा जब भाई पेड़ होंगे वो मिट्टी को अपनी जड़ों से बांधे रहते हैं, तो जिससे क्या होगा, मृदा अपरदन नहीं होगा। अगला है एक पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादों एवं उपभोक्ताओं की संख्या को कौन निश्चित करता है, तो ये जलवायु संबंधी कारक हैं वो निश्चित करते हैं, ठीक है। अगला है पारिस्थितिकी तंत्र में पादपों व प्राणियों के पारस्परिक संबंधों का आधार क्या है, तो ये पोषक संबंध है, ठीक है, पोषण संबंध है। पारिस्थितिकी तंत्र के पादप और प्राणियों के बीच पूछा है, ठीक है। तो जैसे हम लोग निर्भर रहते हैं ना पोषण के लिए पेड़ पौधों पर, जैसे सब्जी है वो सब कहाँ से आती है, भाई होते तो पौधे ही है, हाँ साग बना के आज खाएंगे, नहीं नहीं आज भिंडी खाएंगे, ठीक है। तो ये सारे पेड़ ही से आते हैं। अगला है प्रकाशिक ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कौन बदलता है, तो ये हमारे हरे पौधे बदलते हैं, कैसे, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस से, ठीक है। जो प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है उसके द्वारा हरे पौधे क्या करते हैं, प्रकाश की जो सन की लाइट होती है उससे अपना खाना बनाते हैं केमिकल रिएक्शन के थ्रू, ठीक है। और एक था क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है, तो मैग्नीशियम पाया जाता है, ठीक है, इस टाइप से पूछ सकता है।
अगला है पारिस्थितिकी तंत्र के स्वपोषी घटक कौन होते हैं? तो जो पादप होते हैं वो स्वपोषी घटक होते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं। अगला है हरे पौधे को पारिस्थितिकी में क्या कहा जाता है? तो हमने बताया, सौ बार बता चुके हैं अभी तक जितने क्वेश्चन हुए सब में हमने ये बताया कि जो हरे पौधे होते हैं उनको पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादक कहते हैं। फर्स्ट नंबर पे उत्पादक, फिर हमारे उत्पादक मतलब जो उत्पाद दे। आप ऐसे याद करिए कि हम लोगों को पेड़ हमने एक लगाया, फिर उसने क्या किया, हमने जो पेड़ लगाया उसने हमको, खैर पेड़ अच्छा नहीं बनाया, उसमें मजाक मत उड़ाइएगा कि जो भी पेड़ है ऐसे ही तो पेड़ होते हैं हमारा, ठीक है, ये हमारा पेड़ है, ठीक। तो इस पेड़ में हमा-, हमारे ये देखो आम लग गए, ठीक, मान लो आम नहीं सेब लगा दिए, ठीक, ये सेब लगा, ये सेब लगा, ये सेब लगा, तीन चार सेब लग गए। अब हम <laughs> ये सेब ये हमको पेड़ ने दिए ना, हमने इसे पेड़ से ले लिए, तो ये हम ये उत्पादक है जो उत्पादन कर रहा है सेब का, भाई इसमें सेब लगे तो ये उत्पादक हो गया और हमने खाया। तो आप जिससे लेने जाते हैं तो आपको कहा जाता है कि आप उपभोक्ता हैं, कंज्यूमर हैं भाई, ठीक है। बिजली का बिल देना है तो आप कहेंगे बिजली उपभोक्ता, ठीक है, जिस जो उपभोग कर रहा है, जो खा रहा है, तो मतलब जो हरे पौधे होते हैं वो क्या करते हैं, देते हैं, इसीलिए ये क्या है, उत्पादक है, ठीक है, आप भूलेंगे नहीं आप। अगला है विश्व का सर्वाधिक प्रसिद्ध कीटनाशक कौन सा है? तो डीडीटी है, ठीक है। अगला है मर-, मरुस्थली भवन किसको, अ, किससे होता है, ठीक है, तो डिजर्टिफिकेशन किससे होता है? वनों को उखाड़ने के कारण, जल की वजह से, या बहुत उच्च तापमान और कम वर्षा के कारण होता है। देखिए जैसे जो मरुस्थल होते हैं वहाँ पे पेड़ पौधे नहीं होते क्योंकि वहाँ पे बारिश नहीं होती है और जो है जो टेम्परेचर होता है बहुत ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन है शाकाहारी प्राणी क्या कहलाते हैं? तो अभी आपको बताया जो हमको जैसे पहले नंबर पे उत्पादक ये हो गए, पेड़ पौधे भाई उत्पादक हो गए, तो जो इनको दे रहे हैं, जैसे हम, हम लो-, हम लोग तो नहीं, क्योंकि बहुत सारे मानव में शाकाहारी भी होते हैं, मांसाहारी भी होते हैं, ठीक है, जो दोनों प्रकार के भोजन करते हैं, ठीक है। तो प्राथमिक उपभोक्ता वो हैं जो उत्पादक से सीधे ले रहे हैं, तो शाकाहारी प्राणी हैं जो पौधों को खाते हैं वो शाकाहारी बोले जाते हैं। तो इसके बाद जैसे हमने कहा ये घास को टिड्डे ने खाया, टिड्डे के बाद जो टिड्डे के बाद आया वो मेढक ने जो है टिड्डे को खा लिया, तो मेढक तो मांसाहारी हो गया भाई, टिड्डे को खा लिया, लेकिन टिड्डे ने घास को खाया तो वो शाकाहारी है। तो प्राथमिक उपभोक्ता जो होते हैं वो हमारे, अ, अ, होते हैं शाकाहारी। जो द्वितीयक होंगे उपभोक्ता तो वो हमारे, अ, अ, मांसाहारी होंगे। अगर, अ, श्रृंखला में पूछें तो मांसाहारी तीसरे नंबर पे आते हैं। ये क्वेश्चन भी हो चुका है। जो कुत्ता किस वर्ग में आता है, तो कुत्ता आपको पता है शाकाहारी भी खाता है, मांसाहारी भी खाता है, तो वो दोनों में आता है, तो इसलिए ये पहले पेड़ हो गए, दूसरे पे हमारे टिड्डा हो गया, तीसरे पे टिड्डे को मेढक ने खाया, मतलब टिड्डा, हाँ, मेढक ने खाया तो वो और फिर तो हमारा जो प्राथमिक उपभोक्ता था वो टिड्डा था, द्वितीयक था वो कुत्ता था, मतलब मतलब मेढक था, ठीक है। तो उसी टाइप से जब कुत्ते को रखेंगे तो वो भी इसमें आएगा। अगला है सर्वाहारी जंतु किस वर्ग में आते हैं? तो ये भी द्वितीयक उपभोक्ता में आएंगे ना। सर्वाहारी, देखो मेढक क्या खा रहा है, दोनों चीज़ों को खा सकता है, पेड़ को भी, भाई टिड्डे ने खा लिया, टिड्डे को खाया तो टिड्डे के साथ में घास भी उसके पेड़ के अंदर चली गई, ठीक है, गई ना, सोच लीजिए गई। तो अगला है तृतीयक उपभोक्ता कौन होते हैं? तो बाज जो होता है ये हमारा सबको खा लेता है, मतलब जितने अभी तक इधर इधर टिड्डे को मेढक ने खाया, मेढक टिड्डा सब इनके पेट में गए, ठीक है, तो बाज ने खा लिया। अगला है शेर किस वर्ग में आता है? तो ये भी हमारा तृतीयक उपभोक्ता में आता है, ठीक है। गिद्ध किस वर्ग में आता है? ये भी तृतीयक उपभोक्ता में आता है। प्रकृति का सफाई कर्मी किसको कहा जाता है? तो ये हमारा गिद्ध को कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, केचुए को क्या कहा जाता है? केचुए को किसान का मित्र कहते हैं, ठीक है, क्योंकि वो मिट्टी को खोद करके उसको बिल्कुल वो कर देता है, ठीक है, देखा होगा जो लोग गांव में रहते हैं। समार्जक उपभोक्ता की श्रेणी में कौन सम्मिलित है? तो जो समार्जक हैं या अपघटक हैं वो दीमक है, ठीक है, सबसे लास्ट में आते हैं। अगला है अपघटक जीवों का उदाहरण है, तो कवक, कवक हमारा अपघटक जीवों का उदाहरण है। अगला है बैक्टीरिया किस श्रेणी में आते हैं? तो ये भी अपघटक में आएंगे, ठीक है, सबसे लास्ट में आते हैं अपघटक, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक उपभोक्ता के बाद हमारे अपघटक आते हैं, जो ये कवक, जो हमारे फंगई होते हैं, फंगस वगैरह ये सब। अगला है जैव भार कौन सम्मिलित है, जैव भार में कौन सम्मिलित है? तो ये हमारे सभी जीव जो होते हैं वो जैव भार में सम्मिलित होते हैं। अगला क्वेश्चन है पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो ये हमारा सूर्य है। अगला है पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का ऊर्जा का, का कौन होता है? तो ऊर्जा का पारिस्थितिकी तंत्र में रूपांतरण होता है, ठीक है, ना निर्माण होता है ना स्थिरीकरण होता है। अगला क्वेश्चन है पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का ह्रास किससे होता है? तो रूपांतरण से ऊर्जा का ह्रास होता है, ठीक है। जैसे अब सनलाइट का यूज़ करके खाना बना लिया केमिकल जो है रिएक्शन के द्वारा, किसने, पौधे ने, तो क्या हुआ, रासायनिक ऊर्जा में प्रकाश ऊर्जा को बदल दिया। अगला है पादप के शाकाहारी जीव में कितनी ऊर्जा पहुंचती है? तो अभी आपको बताया था कि पादप से जो भी, अब जैसे शाकाहारी जीव खा रहे हैं तो उसमें टेन परसेंट, तो उन्होंने जितनी मिली उनको टेन परसेंट और उसको जो खाएगा उसको भी उसका टेन परसेंट मिलेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये नियम किसने दिया था? तो लिंडमान ने दिया था, अभी आपको इससे पहले भी बताया है। अगला क्वेश्चन है परिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह सदैव कैसा होता है? तो एक दिशात्मक होता है। अगला है पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा सदैव किस स्तर को प्रवाहित होती है? तो ये उच्च स्तर से निम्न स्तर में प्रवाहित होती है। तो उम्मीद करते हैं सारे ही क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे लगे होंगे और आपने इसको सही सही आंसर्स भी दिए होंगे, और उम्मीद है कि आप कमेंट करके भी बताएंगे जो आंसर्स हमने यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे हैं उनके आंसर्स, ताकि आपका भी लेवल थोड़ा सा अपग्रेड हो और बाकी लोगों का भी। तो और जिन्होंने मैथ या केमिस्ट्री से हैं जो बच्चे, वो उन्होंने अगर मैथ का पेपर सोल्यूशन नहीं देखा है तो वो जा कर के देख सकते हैं। वहाँ पे मैथ का और केमिस्ट्री का फुल सोल्यूशन है, जो डी और ए सेट है। आ, शायद बी और सी में कुछ ही मतलब क्वेश्चन इधर उधर होंगे, बाकी सेम ही रहता है, तो आप वहाँ से मिला लीजिएगा। और फिर अब अगला वीडियो आपका फिर से आएगा, तो उसमें आपको कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। तो अभी यही पढ़िए आज। आ, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर ही कर दीजिएगा।